हमने पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में जाना। जब पृथ्वी की उत्पत्ति के बारे में जान लिया है तो हम ये भी जानना चाहेंगे कि जो पृथ्वी जिस पर हम रहते हैं, जो कि चार पॉइंट सात अरब वर्ष पुरानी है, उसका, उसकी आंतरिक संरचना कैसी है। तो हमें ये ज्ञात है कि जिस प्रकार से पृथ्वी बनी है उस प्रकार से हमारे सौरमंडल में अन्य ग्रह हैं और उनके चारों तरफ, तरफ चक्कर लगाने वाले उपग्रह भी हैं। वो सॉलिड स्टेट में है, मतलब ठोस अवस्था में है। और पृथ्वी एक ऐसा निराला उप ग्रह है जिसमें जीवन पाया जाता है, जहाँ पर जल स्थल जल स्थल और वायु इन तीनों के समीकरण से जे जैव उत्पत्ति हुई है जिस पर हम रहते हैं। तो हमारी जिज्ञासा यह रहेगी कि जिस स्थल पर, स्थल भाग पर हम रहते हैं, स्थलीय भाग पर, वह अंतरतम में कैसी है। तो साधारण मनुष्य के दिमाग में, जहन में जब ये बात आती है तो वह पृथ्वी को की गहराई में जाकर उसको खोदने की चेष्टा करेगा। लेकिन अगर हम उसको खोदेंगे तो हमें ये ध्यान है कि पृथ्वी का कुल व्यास जो है छः हज़ार तीन सौ अठहत्तर किलोमीटर है। तो छः हज़ार तीन सौ अठहत्तर किलोमीटर की गहराई तक खोद पाना पृथ्वी को संभव नहीं है। इसका सरकमफ्रेंस चार चालीस हज़ार किलोमीटर के लगभग है अप्रोक्सीमेट, जो इसका सरकमफ्रेंस जो परिधि है इसकी इक्वेटर पर, वो चालीस हज़ार किलोमीटर है। तो इतनी विशाल का पृथ्वी के अंतरतम में खोद कर अपनी जिज्ञासा शांत करना संभव नहीं है। तो हमें कुछ आर्टिफिशियल या नेचुरल प्राकृतिक सोर्सों से, प्राकृतिक और अप्राकृतिक स्रोतों से ये पता चलता है कि पृथ्वी का अंतरतम कैसा होगा, जिसके बारे में हम इस अध्याय के अंदर अध्ययन करेंगे। पृथ्वी अनेक तत्वों से मिलकर बनी है। हमने साधारण रूप से दसवीं कक्षा में पढ़ा होगा, पीरियोडिक टेबल जो केमिस्ट्री के अंदर हम पढ़ते थे रसायन विज्ञान के अंतर्गत, तो उसमें तत्व दिए हुए रहते हैं, hydrogen, helium, lithium, beryllium, carbon, nitrogen, oxygen, fluoride, ये सब तत्व हैं जिससे मिलकर पृथ्वी बनी है। कुछ तत्व अबंडेंस में हैं, बहुतायत में पाए जाते हैं, और कुछ तत्व जो हैं रेयर हैं, कम मात्रा में पाए जाते हैं। इन सभी से मिलकर बनी है। लेकिन अगर हम हम बड़े रूप में देखें तो ऑक्सीजन और सिलिकॉन और आयरन, ये पदार्थ, एल्यूमिनियम, ये बहुतायत में पाए जाने वाले तत्व हैं जो पृथ्वी पर विस्तृत हैं।
तो ये जो ह्यूमन इंक्विजेंस है, मनुष्य की जिज्ञासा है कि पृथ्वी का अंतरतम जाने, इसमें पहली कड़ी जो आई है वो आ, हमारे जो ज्वालामुखी उद्भव होते हैं उन उनके कारण आई है। हमने ज्वालामुखी उद्गार जब देखते हैं तो हमें ये ज्ञात होता है कि पृथ्वी के अंतरतम से तरल पदार्थ बाहर आ रहा है। तरल पदार्थ का मतलब जल नहीं है, तरल पदार्थ का मतलब है जो चट्टाने हैं जो पिघली हुई अवस्था में है और हमें धरातल पर ये देखने को मिलती है जब ज्वालामुखी उद्गार होता है। तो इससे हमें यह तो प्रमाण के रूप में मिलता है कि पृथ्वी अंतरतम में कहीं पिघली हुई अवस्था में है, लिक्विफाइड स्टेट के अंदर है, और यह कितनी गहराई पर कैसी है ये हमें अज्ञात है। तो आ, हम अगर ये देखें कि सबसे गहराई में खोदी गई अगर कोई खान है तो मनुष्य ने अफ्रीका के अंदर खान खोदी है जो सोना प्राप्त करने के लिए, वो चार से अधिकतम चार से पाँच किलोमीटर की गहराई तक है। उस चार से पाँच से पाँच चार पाँच किलोमीटर की गहराई के पश्चात हमने हमें जो है पृथ्वी के अंतरतम के बारे में जानकारी नहीं मिली है, अगर हम प्रत्यक्ष रूप से देखें तो। परोक्ष रूप से कई साधन हैं जिनके बारे में हम चर्चा करेंगे। Sources of knowledge about interior, density and temperature, इनका जो अंतर संबंध है उससे हमें पृथ्वी के बारे में अंतरतम की जानकारी मिलती है। भूकंपीय तरंगें, उनका जो बिहेवियर है, उनकी जो चाल है, उसको मापने के कई यंत्र बने हुए हैं जिनके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। तो इससे हमें पता चलता है कि पृथ्वी का अंतरतम कैसे है, या पृथ्वी के उद्भव के संबंध में कई हमने थ्योरीज पढ़ी थी, जिसका मैंने एक पहले भी लेक्चर रिकॉर्ड किया है, आप उसे ध्यानपूर्वक सुने। तो हमने जैसे इमानुएल कांत की थीसिस थ्योरी पढ़ी, हाइपोथेसिस पढ़ी, फिर हमने लाप्लास का सिद्धांत पढ़ा, चैम्बरलिन का सिद्धांत पढ़ा। उसमें सब में एक बात हमारे सामने आती है कि पृथ्वी की उत्पत्ति प्राइमोर्डियल मटेरियल से हुई हुई है। प्राइमोर्डियल मतलब देवजनित पदार्थ से हुई हुई है, जो एक कयास थे मानव की जहन के अंदर कि भाई कैसे शुरू में पृथ्वी रही होगी या कैसे इसकी उत्पत्ति हुई होगी। तो उसमें हमने ये जाना था कि पृथ्वी एक देवजनित पदार्थ से बनी हुई है। तो ये सब बातें मिलकर हमें इनके बारे में जब जानकारी होती है तो उन सबसे समेकित रूप से हम पृथ्वी के अंतरतम को जानने की प्रयास करते हैं। सबसे पहले जो हम टॉपिक लेंगे वो है डेंसिटी टेम्परेचर रिलेशन, घनत्व और तापमान का अंतर संबंध। उसके आधार पर हम क्या कैसे पता लगाएंगे पृथ्वी अंतरतम में कैसी है।
हमें ये ज्ञात है कि प्रत्येक 32 मीटर पृथ्वी के अंतरतम में प्रत्येक 32 मीटर पर जाने पर एक डिग्री तापमान बढ़ जाता है। अर्थात पृथ्वी की सतह से जब हम अंदर की तरफ जाएँगे, मतलब उसके कोर की तरफ जाएँगे, उसके केंद्र की तरफ जाएँगे, तो हमें ये, हमें जो तापमान का बढ़ने का जो ट्रेंड है वो है बत्तीस डिग्री, बत्तीस मीटर पर एक डिग्री सेंटीग्रेड, बत्तीस मीटर पर एक डिग्री सेंटीग्रेड, चौंसठ मीटर पर दो डिग्री सेंटीग्रेड, इस तरह से। तो इस रिलेशन से अगर हम ये देखें कि जब बत्तीस मीटर पर एक डिग्री बढ़ रहा है तो बत्तीस हज़ार मीटर पर कितना होगा? बत्तीस में तीन शून्य और लगा दो तो वो एक हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। अब बत्तीस हज़ार मीटर कितना हुआ? बत्तीस किलोमीटर। तो थर्टी टू किलोमीटर पर देयर is an हम जो टेम्परेचर नोटिस करेंगे that will be one thousand degree centigrade. और सौ किलोमीटर की गहराई में at hundred kilometres we will find that this temperature by this rate, इस गति से अगर बढ़ता है तो वह तीन हज़ार एक सौ पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। तीन हज़ार एक सौ पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड पर किसी भी अवस्था में धरातल पर कोई पदार्थ ठोस रूप में नहीं रह सकता, या तो वो वाष्पित हो जाएगा या वह गलनांक बिंदु तक पहुँच जाएगा। जैसे उदाहरण ले सिलिका या आयरन, तो आयरन भी मॉल्टन स्टेट के अंदर गलनांक बिंदु पर पहुंचकर वो पिघल जाएगा और तरल अवस्था में हमें प्राप्त होगा। तो इस अनुमान से कि जब 32 मीटर पर एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ रहा है तापमान, तो 100 किलोमीटर की गहराई पर जब 3125 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान हो गया है तो वह निश्चित ही जो ठोस अवस्था में चट्टानें जो पाई जाती है वह तरल अवस्था में मिलेगी। तो अगर हम 100 किलोमीटर की गहराई पर अगर एक सर्कल का अजम्पशन करें, एक स्फीयर का अजम्पशन करें, सर्कल नहीं, गोले का अनुमान लगाएँ, तो वह सर्वत्र जो है वो पिघली हुई अवस्था में हमें मिलेगा। और शायद यहीं से ही ज्वालामुखी उद्गार होते हैं जो सतह पर पहुँचते हैं। तो ये हमने तापमान के आधार पर हमने कयास लगाने का प्रयास किया कि तापमान जब इस गति से बढ़ रहा है तो जब हम 100 किलोमीटर के गहराई में जब पहुँचेंगे तो तापमान इतना अधिक हो जाएगा कि वहाँ पर पाई जाने वाली चट्टानें गलनांक बिंदु पर पहुँच जाएगी और वह ठोस अवस्था में हमें नहीं मिलेगी। लेकिन इसके विपरीत हम सभी ये जानते हैं कि जब कोई ठोस पदार्थ है उस पर अत्यंत दबाव डाला जाए, प्रेशर डाला जाए, तो उस प्रेशर के, के कारण गैसीय पदार्थ जल में तरल में परिवर्तित हो जाएँगे और तरल पदार्थ पर अगर अगर हम और प्रेशर डालते हैं तो वो ठोस में परिवर्तित हो जाएँगे। तो जब हम 100 किलोमीटर से अधिक की गहराई पर जाते हैं तो 100 किलोमीटर से अधिक की गहराई पर उसके ऊपर पाए जाने वाली चट्टानें का जो दबाव है इतना अधिक बढ़ जाता है कि वह तरल अवस्था में नहीं रह पाती। तो जो सुपर इनकम्बेंट लोड है of the rocks material over that layer increases at such a um, high rate that the liquefied state converts into solidified states. तो एक सेकंड अजम्पशन ये है कि 100 किलोमीटर के बाद में जब इतना लोड बढ़ेगा तो एक तरल जो अवस्था में जो चट्टानें पाई जाती है वह शायद ठोस न रह पाए, वह वह तरल न रह पाए, वह ठोस में परिवर्तित हो जाएगी। तो ये किस कारण से हुआ? क्योंकि इनका घनत्व बढ़ रहा है, डेंसिटी बढ़ रही है। जैसे जैसे हम इंटी इंटीरियर में जाएँगे अर्थ के तो डेंसिटी बढ़ती जाएगी। क्यों? क्योंकि लिक्विड अवस्था में पाए जाने वाले पदार्थ के जो मॉलिक्यूल्स हैं, जो कण हैं, उनके जो उनके जो उनके बीच में जो डिस्टेंस है, interstitial space, that will be reduced and वो रिड्यूस हो जाएगी किस कारण से? कंप्रेशन जो ऊपर पाए जाने वाली चट्टानें हैं उनके कारण। और ये सब चट्टानें घनत्व को बढ़ा रही है, प्रेशर को बढ़ा रही है। प्रेशर और डेंसिटी में प्रोपोर्शनल रिलेशन है। As the density pressure increases, density also increases. तो उस डेंसिटी के बढ़ने के कारण लिक्विड स्टेट से सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट हो जाएगी अंतरतम की चट्टानें। तो ये दोनों एक अनुमान है जो हम सरफेस के ऊपर साइंटिफिक स्टडी के द्वारा, लेबोरेटरी स्टडी एक्सपेरिमेंट्स के द्वारा हम ये ज्ञात कर सकते हैं। तो ये डेंसिटी और टेम्परेचर के रिलेशन के बारे में हमने पढ़ा। दूसरा जो कयास है कि भाई पृथ्वी अंतरतम में लिक्विड कैसे होगी, वो हमें मिलते हैं प्रमाण पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधी परिकल्पनाओं और सिद्धांतों के द्वारा। पृथ्वी की उत्पत्ति संबंधी जो परिकल्पनाएँ हैं उनमें ये कहा जाता है कि जो देवजनित पदार्थ था वह या तो शीत अवस्था में था तो टकरा के आपस में हॉट स्टेट में कन्वर्ट हो गया और उस हॉट स्टेट के कारण जो है ऊपर का जो लेयर है वो तो धीरे धीरे शीतलन होता गया उसका, और शीतलन होने के पश्चात वो तो ठोस में परिवर्तित रह गया और जो बीच में प्राइमोर्डियल स्टेट मटेरियल जो बचा अंतरतम में वह शायद अभी भी लिक्विड स्टेट में होगा और वो उसके अंदर हीट की जो है अभी भी हीट प्रिजर्व हुई हुई है, वो पूरी बाहर नहीं निकली है। इस कारण से अंतरतम जो है वो गलनाक बिंदु पर या तरल अवस्था में या ठो में अत्यधिक तप्त अवस्था में मौजूद होगा।
तो ये कहा जाता है कि प्राइमर्डियल हीट जो थी वो एक काइनेटिक एनर्जी थी, वो ट्रांसफ़र हुई और मीटियोराइट्स के कॉमेट्स के इम्पैक्ट के द्वारा। और उसके बाद में जो सब्सिक्वेंट इफेक्ट हुए उसमें ये हुआ कि जो तरल के अंदर भी जो भारी पदार्थ थे जैसे आयरन, वो तो सिंक कर गया, वो तो अंतरतम कोर में चला गया, पृथ्वी के केंद्र में चला गया, और बनिस्पत हल्के पदार्थ जैसे कि सिलिका वह सतह पर आ गया। तो ये इंटरमिक्सिंग उसके बाद में हुई हुई है और इसी कारण से अंतर का अंदर का जो भाग है वो उसमें फेरस की और निकल की मौजूदगी ज़्यादा है और बाहरी जो सतह है उसमें सिलिका की मौजूदगी ज़्यादा है, लोह के कण कम पाए जाते हैं। तो ये सब ज्ञात कैसे हुआ? सम, जो उत्पत्ति संबंधी सिद्धांतों के द्वारा। अब हम ने ये जान लिया कि भाई पृथ्वी का आंतरिक भाग इन दो के दो जो स्रोत हैं हमारे ज्ञान के, उसके आधार पर पृथ्वी का अंतरतम तो कैसा होगा। लेकिन फिर भी ये साइंटिफिकली हमें ये प्रूव नहीं करता है कि कितने किलोमीटर पर, कितनी गहराई पर क्या कौन सा पदार्थ है, कौन कैसा है, इसके बारे में हम कुछ भी इन इन स्रोतों के द्वारा नहीं जान सकते। तो अगले लेक्चर में हम इनके बारे में जानेंगे भाई भाई हम क्या करें, हम किस चीज़ के किस चीज़ से हम ऐसी जानकारी प्राप्त करें कि अंतरतम के बारे में हम संपूर्ण रूप से जान पाएँ। तो इस कड़ी में जो interior of the earth part two मैं अगले लेक्चर में बताऊंगा। धन्यवाद।